नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. अब तक तो सिर्फ KK Pathak शिक्षकों पर भारी पड़ रहे थे, लेकिन जब से सरकार बदली है तब से सब कुछ बदलता हुआ नजर आ रहा है। एक तरफ जहां नियोजित शिक्षक अब KK Pathak पर भारी पड़ते हुए नजर आ रहे हैं। Bihar में राज्यकर्मी का दर्जा पाने के लिए नियोजित शिक्षक सक्षमता परीक्षा में शामिल न होने का जिद कर रहे हैं। वो पहले उनकी मांग पर सरकार ने राज्यकर्मी बनाने की मांग ली थी, लेकिन सक्षमता परीक्षा की शर्त जोड़ दी। शिक्षकों को ये भी स्वीकार नहीं है, वे बिना किसी परीक्षा के राज्यकर्मी का दर्जा हासिल करना चाहते हैं। शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने गुरुवार को घोषणा की कि पहले निर्धारित तीन सक्षमता परीक्षा की जगह अब पांच ली जाएगी, इसमें दो ऑफलाइन भी होगी। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री का निर्देश है, इसके बावजूद शिक्षकों ने गर्दनीबाग में धरना प्रदर्शन किया है और शुक्रवार को धरना दिया है। नियोजित शिक्षकों ने Bihar के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी से मुलाकात की। उनके साथ शिक्षक प्रतिनिधि मंडल में डेढ़ घंटे तक चली मुलाकात में भी बात नहीं बनी। हालांकि उन्होंने ये आश्वासन जरूर दिया है कि सक्षमता परीक्षा की वजह से किसी की नौकरी नहीं जाएगी। शिक्षक प्रतिनिधियों ने नियोजित शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा के लिए बगैर राजकर्मी का दर्जा दिया जाना चाहिए। उनका तर्क है कि वर्षों बाद सक्षमता परीक्षा का कोई औचित्य नहीं है। शिक्षकों ने शिक्षा विभाग के सीएस KK Pathak से हो रही अपनी परेशानियों को भी Bihar के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी को बताई है। उन्होंने कहा है कि पाठक लगातार शिक्षकों को लेकर फरमान जारी करते रहते हैं। विपक्ष में रहते भाजपा भी KK Pathak के कई फरमानों के खिलाफ नजर आई थी। सम्राट चौधरी ने शिक्षकों को आश्वासन दिया है कि दो दिनों में वो शिक्षकों की समस्याओं का हल निकालने का प्रयास करेंगे। शिक्षकों को उनसे इसकी उम्मीद जो है वो बंधी है। विपक्ष में रहते हुए खुद को KK Pathak के कई आदेशों पर आपत्ति जताते रहे हैं। अब उप मुख्यमंत्री ने शिक्षकों को आश्वासित किया है कि वे उनकी सारी समस्याओं का निदान करेंगे। शिक्षकों की सारी समस्याएं उन्होंने सुन ली है। शिक्षा मंत्री के साथ बैठकर शिक्षकों की सारी समस्याओं का निदान करेंगे। नियोजित शिक्षक भी सम्राट चौधरी से हुई बातचीत से संतुष्ट हैं। अब देखना होगा कि कल तक जो विपक्ष में बीजेपी की सरकार थी वो KK Pathak के फरमानों पर हमेशा से कहीं ना कहीं आपत्ति जताती हुई नजर आई थी और अब सरकार में आने के बाद KK Pathak के फरमानों को लेकर बीजेपी क्या रुख अपनाती है, क्योंकि नियोजित शिक्षकों का साफ-साफ कहना है कि सक्षमता परीक्षा दिए बिना ही उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाए। लेकिन Bihar सरकार के शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने यह साफ-साफ कह दिया है कि सक्षमता परीक्षा तीन की जगह पांच बार ली जाएगी और दो परीक्षा ऑफलाइन की जाएगी और अगर फिर भी शिक्षक पास नहीं होते हैं तो उनकी नौकरी नहीं जाएगी। लेकिन शिक्षक इस बात को लेकर अड़े हुए हैं कि बिना सक्षमता परीक्षा दिए हुए उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा चाहिए। आपका क्या कुछ कहना है शिक्षकों के इस अड़े हुए व्यवहार को लेकर, हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।